आज नगर में अखिल भारत हिंदू महासभा के पर्दीश अध्यक्ष युगिंद्र वर्मा के नेतरत में दर्जनों कारी करताओं ने जासी की रानी पार्क से इसलामिक आतंकवाद एवं कट्टरवाद की या शवयात्रा निकाली यह शवयात्रा जासी की रानी पार्क से प्रारंभो कर प्रकाश चोक से होते वे महविर चोक पर समाप्त हुई इस शवयात्रा के दोरान परदेश अध्यक योगींद वर्मा ने कहा कि रास्टी अध्यक चंद्र परकाश कोशिक के निर्देश कर्म में पूरे परदेश में इसलामिक आतंकवाद और कटरवाद की शवयात्रा निकाले गई क्योंकि आज पूरी दुनिया पर समाप्त होने का खत्रा मंडरा रहा है इसलामिक आतंकवाद और कटरवाद दुनिया के लिए नासूर बन चुकी है पाकिस्तान टर्की सहित अन्य इसलामिक देश दुनिया में आतंकवाद फैलाने में मुख्य भूमिका निबा रहे है इन देशों की नीती केवल दुनिया को बरबाद करना है दुनिया का कोई भी धर में हिंसा नहीं सिखाता लेकिन इसलाम केवल हिंसा सिखाता है जिला अध्यक्ष शांक्तियागी एवं जिला परभारी सचिन कपूर जोगी ने संयुक्त बयान में कहा कि यदिस्लामिक आतंकवाद को समाप्त करना है तो हमें भी अंदर अपने कटरवाद लाना होगा तथा पूरी दुनिया को एक होकर आतंकवाद को समाप्त करना होगा आतंकियों का साथ देने वाले देशों का पुर्ण वहिशकार कर उन पर आर्तिक परती बंद लगाना होगा इन देशों को सबक सिखाने के लिए इन से सभी व्यापार बंद करने होगे तथा जो मदर्सी चल रहे हैं उन्हें बंद करने होंगे उन मदर्सों को बंद करने के पश्चात स्कूल या स्पिताल बना देना चाहिए इनकी हरगती वीदियो पर नजर रख आतंक फैलाने वालों को सीधी गोली मारने के आदेश सरकार को देने होंगे जी आज अखिल बारत हिंडू मास्तवा द्वारा उत्तर पर देश के प्रतेक जिले में इसलामिक आतंकवाद, लव जहाद और इसलामिक कटरवाद के खलाब पर दसन किया जा रहा है जिसमें मुझा पनागरी काईदवार भी आज एक सव्यात्रा निकाली जरही हैं इसलामिक कटरवाद, इसलामिक आतंकवाद और लव जहाद की और इसलामिक कटरवाद की सव्यात्रा लेकर मावीर चोंग कोंचेंगे और वहाँ पे नाले में उसको बाहेंगे